नमस्कार साथियों, Grow To Success चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं जो अपडेट आपके सामने लेकर आया हूं वो RRC group D exam को लेकर के आया हूं, जो भी चल रहा है और जिनके स्लॉट्स अभी बाकी हैं चलना, मतलब ऑन गोइंग है एग्जाम के स्लॉट्स, ठीक है। तो उसके बारे में मैं बताना चाहता हूं कि आंसर की से ज्वाइनिंग तक क्या क्या प्रोसेस है और सैलरी कितनी रहने वाली है, ठीक है। इसके अलावा भी हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे जोन हैं जहां पर कट ऑफ मिनिमम से मिनिमम जाएगी, क्योंकि वहां पे फॉर्म कैंडिडेट्स बहुत कम थे, ठीक है। तो ये पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, 10 अक्टूबर को आपका इसका एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा, मतलब 10 अक्टूबर को एग्जाम खत्म हो जाएगा आरआरसी ग्रुप डी का, ठीक है। उसके बाद आंसर की जो है इसकी, अब आंसर की जारी होगी 15 अक्टूबर तक। अब 15 अक्टूबर तक आंसर की जारी होगी, तो अब जब आप ऑब्जेक्शन लगाएंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन गलत होंगे, क्या होंगे, जो भी है, यदि आप ऑब्जेक्शन लगाएंगे सभी, तो नई आंसर की जारी होने की तो उसमें टाइम लगेगा 25 तक। यानी कहने का मतलब ये है कि आंसर की वाला प्रोसेस भी कब तक कंप्लीट हो जाएगा, 25 अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि रेलवे रिक्रूटमेंट सेल जो है आरआरसी, ये अपने एग्जाम्स को बहुत फास्ट करवाना चाहती है, ठीक है। तो 25 तक आपके आंसर की आ जाएगी ऑब्जेक्शन लगाने के बाद, ठीक है। जो रिवाइज्ड आंसर की आएगी वो कब तक आएगी आपकी, 25 अक्टूबर तक। इसके बाद आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा नवंबर लास्ट वीक में या 5 दिसंबर तक, ठीक है ना। मतलब दिसंबर के फर्स्ट वीक में मान लो या फिर नवंबर के लास्ट वीक में मान लो, आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद पीईटी के लिए बुलाया जाएगा, तो पीईटी जो होगा वो 15 दिन के अंदर अंदर हो जाएगा। अब ये 5 दिसंबर लगा लो आप, तो 15 दिन यानी 20-25 दिसंबर हो गया, ठीक है ना। तो दिसंबर का पूरा महीना हो गया खत्म पीईटी में, ठीक है ना। इसका भी रिजल्ट निकलेगा। फिर उसके बाद आपको मेडिकल और डीवी एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, तो वो बुलाया जाएगा आपको जनवरी में, ठीक है। तो पूरे जनवरी में, पूरे जनवरी में ये मेडिकल और डीवी आपका कंप्लीट हो जाएगा। और ये होगा जोनल वाइज, यानी जिस जोन से आपने पेपर भरा है, मान लो आप दिल्ली जोन से पेपर भरा है या मुंबई जोन से पेपर भरा है, तो आपको डीवी के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, मुंबई में। तो आपका डीवी और मेडिकल कहाँ होगा, मुंबई में होगा, ठीक है। जिस भी जोन से आपने पेपर भरा होगा ना, उसी जोन में आपको जाकर के मेडिकल और डीवी दोनों देना होगा। <clears throat> उसके बाद ज्वाइनिंग की बात करेंगे हम लोग, तो ज्वाइनिंग देखिए अप्रैल, अब ये हो गया, ये जनवरी में कंप्लीट हो गया, जनवरी महीना खत्म हो गया। अब फरवरी और मार्च, तो 2 महीने लगते हैं इनको प्रोसेसिंग में, ज्वाइनिंग देने की प्रोसेसिंग में। तो कॉल लेटर आपका आता है, तो दिसंबर अप्रैल का एंड होते होते आपको ज्वाइनिंग मिल सकती है, यानी मई से सैलरी आपकी आ जाएगी, यानी मई में आपकी ज्वाइनिंग 100% हो जाएगी। मतलब कहने का मतलब है 1 से 5 मई के बीच में आपकी ज्वाइनिंग 100% हो जाएगी, तो आपके अकाउंट में मई की सैलरी आ जाएगी यदि आप सेलेक्ट होते हो तो, ठीक है। तो मई की सैलरी आपको <clears throat> मिल जाएगी। उसके बाद हम सैलरी की बात करते हैं कि सैलरी क्या रहने वाली है। तो देखिए इसके अंदर जो बेसिक सैलरी है वो है अट्ठारह हज़ार रुपये, ठीक है। इसके अलावा आपको डीएनएस अलाउंस मिलता है, वो चालीस परसेंट, वैसे तो अभी बत्तीस परसेंट चल रहा है, बत्तीस चौंतीस परसेंट, बट अभी उसके बाद क्योंकि अभी जनवरी में लगा था तो एक डीएनएस अलाउंस रखता है आपका जनवरी में या लगता मई में, ठीक है, मई जून में। तो अपन तो मई जून का देखते तो मई जून का कितना है, चालीस परसेंट, क्योंकि उस टाइम पे मई जून आ चुका होगा, तो चालीस परसेंट के हिसाब से आपके बनते हैं बहत्तर सौ रुपये यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद रिस्क अलाउंस बनता है सत्ताईस सौ रुपये। उसके बाद एच आर ए बनता है आपका अट्ठारह सौ। अब एच आर ए भी क्या है, हाउस रेंट अलाउंस सिटी के हिसाब से होता है। जैसे आप किसी गांव में हैं या छोटी सिटी में हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको अट्ठारह सौ रुपये मिलेगा। और यदि आप जैसे बड़ी सिटी में, जैसे दिल्ली, ठीक है, कानपुर, लखनऊ, कोटा, ऐसी सिटी में, बड़ी सिटी में, मेट्रो सिटी जयपुर, तो वहाँ पे आपको चौवन सौ हाउस रेंट अलाउंस मिलता है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर अट्ठारह सौ जोड़ रहा हूँ और हज़ार रुपये मिलते हैं साइकिल, साइकिल के, मतलब जहाँ पे आप साइकिल करके ट्रैवल करके आओगे तो उसके लिए एक हज़ार रुपये आपको महीने के मिलेंगे। तो यहाँ पर टोटल जो इनका हुआ है वो हुआ है तीस हज़ार सात सौ। इसके अलावा ये बहुत से अलाउंस हैं, तो या तो आपके इन हैंड सैलरी आप मान लो कि टोटल इन हैंड सैलरी आपके पास आ जाएगी तीस हज़ार सात सौ। इसमें से कुछ कट नहीं होता, तीन चार महीने बाद फिर आपका कट होना शुरू हुआ दस परसेंट बेसिक में से और डी ए में से, वो बात की बात है। अभी तो आपको फिलहाल इन हैंड सैलरी तीस हज़ार सात सौ मिलेगी। और ये किसको जोड़ के बताया मैंने, एच आर ए अट्ठारह सौ को जोड़ के बताया। यदि मैं चौवन सौ को जोड़ के बताता तो फिर इसमें कितने आप ऐड कर लो, <clears throat> चौबीस सौ और ऐड कर लो, ठीक है ना। तो चौबीस सौ और ऐड करोगे तो लगभग बत्तीस तैंतीस हज़ार के आसपास सैलरी बढ़ गई। तो हाँ ठीक है, आपकी सैलरी लगभग तीस हज़ार सात सौ पर मान के चलें, फिर आप जोड़ते रहना, ये करते रहना अपने हिसाब से, ठीक है ना। मैंने आपको नॉर्मल जो प्रोसेस है वो बता दिया सैलरी का, तो ये सैलरी आपकी रहने वाली है, ठीक है ना। तो ये मेरा पूरा प्रोसेस बता दी कि भाई आंसर कैसे ज्वाइनिंग तक क्या होगा। अब देखिए बहुत से ऐसे जोन हैं, ये ऐसे पांच जोन हैं जहाँ पे कट ऑफ कम रहने की संभावना है। तो वो पांच जोन कौन से हैं जहाँ पे कम फॉर्म भरे थे, यानी कम कैंडिडेट गए थे। एक तो हुआ चेन्नई, हुबली, सिकंदराबाद, डब्ल्यू आर मुंबई और सी आर मुंबई। ये यहाँ पे ये पांच जोन ऐसे हैं जहाँ पे जनरल और ओबीसी की कट ऑफ रहने वाली है पचास के आसपास और एस टी एस सी की कट ऑफ रहने वाली चालीस से पैंतालीस के आसपास, ठीक है। ये दो एग्जाम ऐसे, ये, ये पांच जोन ऐसे हैं जहां पर इतनी कम कट ऑफ रहने वाली है। तो जो भी इस कैंडिडेट के हैं और जो भी अभी एग्जाम देंगे तो वो अपने अकॉर्डिंग देख ले, कट ऑफ इतनी रहने वाली है। तो उनके लिए तो बहुत खुशखबरी की बात है कि उनकी कट ऑफ कम रहेगी तो जल्दी ज्वाइनिंग हो जाएगी, ज़्यादा कोई टफ कंपटीशन नहीं होगा उनके लिए। तो इन पांच जोन्स के लिए ज़्यादा टफ कंपटीशन यहाँ पर नहीं रहने वाला है, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसका सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस सबसे पहले हमारे चैनल पर मिले। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। बहुत सारी वैकेंसीज के अपडेट्स यहाँ पर इस चैनल पर निरंतर चलते रहते हैं और प्रयास रहता रहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा नोटिफिकेशन आपके लिए लाता रहूँ, पर जेन्युइन हो, सटीक नोटिफिकेशन हो, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी वैकेंसी या नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।